वेल्कम तू निव वीडियो मैं तुम्हें इस वीडियो में आठ शूपर कूल अंडॉड एप्लिकेशन बताने वालों जो की हैं लॉंचर के उपर वाल्वेपर के उपर और बहुत सारे प्राइविसी के उपर ये सारे एप्लिकेशन जो हैं बहुत सारे यूस्पुल है और कुछ ज़्यादा इस वीडियो को सुरू करता है इस वीडियो को विदाट वेस्टिंग अन्य टाइम लाट्स मूव इन दे वीडियो प्राइविसी डेसबौड यह वे एप्लिकेशन हमें बताता है कि कौन से एप्लिकेशन से हमारी लोकेशन केमरा मायक कॉंटेक्ट am valt यूज यूज रेरा हयं उस if a साइट में जो में बतारा है कि कौन से ऐप्लिकेशन कौनसी इफ्लिकेशन यूज कर रहा है चाम उउस उफिल्तिकेशन का हम यूज कर रहे हैpro यह एफञाचीन बहुत जहाद यूसफल इपलिकेशन है कुएंकि एक नॉटिफिकेशन एपलिकेशन यह तुम्हें तुम्हारी irritating notifications को handle करने में help करता है इसमें तुम अपने customized rules को follow कर सकते हो जैसे कि तुम किसी application से बहुत जाधा notification receive करते हो और तुम चाहते हो कि यार अब नहीं चाहिए इससे notifications तो तुम्हें इस application को ज़रूर use करो बहुत जाधा useful application है यह motion cam यह camera application है जो कि बहुत जाधा शानदा एप्लिकेशन है इसमें तुम बहुत HD में record कर सकते हो premium quality की recording होगी इसके अंदर जो कि तुम्हारे manual controls इसमें बहुत सारे अच्छे manual controls है हम देखता है कि maximum जो applications होता है उनमें manual controls इतने अच्छे नहीं होता है और hopefully तुम्हारा भी बनी जाएगा इसको यूज़ करने के बाद है तो ट्राइक करो इस application को awesome game को Moonbeam यह application बहुत ही unique application है क्योंकि अगर तुम podcast lover हो तो यह तुम्हारे लिए बनाए यार इसमें तुम अलगलग topics को देख सकते हो इसमें तुम्हें suggestion जो मिलेंगे और बहुत अच्छे मिलेंगे साथ ही साथ में इसके जो discovery algorithm है इसका बहुत अगड़ा है तो तुम्हारा time waste भी नहीं होगा और तुम इसमें podcast के प्रोमोस को भी सुन सकते हो ताकि तुम्हें पता चल दाएगा कि यार इस पूरे podcast में क्या हो सकता है तो तुम्हारा time फिर से बचेगा यह एक बहुत ही हैड़ी application मस्ट ट्राइप्लिकेशन है प्रकस्ट लवर्स के लिए तो से ट्राइ करो और बदाओ मुझे comment section में हमें बहुत सी बार समय से आती है कि हम हमारे android से data ios में कैसे पहुंचाएं या फिर windows में कैसे पहुंचाएं तो तुम्हें इस application को आसानी से यूज कर सकते हो जैसे कि मैं तुम्हें बताता हूं कि मैंने किसी चीट को कॉपी किया किसी लिंक को तो directly connected होने के बाद में पीसी पर अपियर हो जाएगा बहुत यूजफुल एप्लिकेशन है और बहुत ज्यादा है एप हैड़ी अप्लिकेशन भी है एफल लॉंचर यह है यह टीवी के लिए है इसका जो आउट लुक हैं वह बहुत ही सिंपल है इसके अंदर तुम्हें जो एप्लिकेशन दिखेंगे वह बहुत ईजी टी यूज तुम उनको कर सकते हो साथी साथ इसके अंदर बहुत एच्छे फीचर्स भी हैं तुम किसी नॉटी यह सबसे इप्लिकेशन होै मैं यदि क्या आना एंयार इसका यह बहुत भी ऑप्लिकेशन हो सकता तुमारे लिए कि इसके अंदर थो मैं बंद को अच्छा एप्येश्या मिनू मिलेगे अजिसके तुम कस्टमाइज इसको थोड़ा अलग application है लेकिन बहुत अच्छ application वालपेबर इंज़न यह पहले विंडोज के लिए हुआ करता था लेकिन अब यह एंडूड के लिए है जो कोई भी वालपेबर के लगर है वो इसको आशानी से युज़ कर सकते हैं बहुत अच्छ application है इसके अंदर तुम अपने custom wallpapers बना सकते हो इसके अंदर के HD live wallpapers को download करके उनको use कर सकते हो साथे साथ में किसी video, gif, image, in सबसे भी उठा कर इनका combination बना कर भी एक अच्छा wallpaper बना सकते हो ओके गाइस तो ये थे हैं हमारे 8 सबसे super cool applications और अब जो last bonus application बचा हुआ है हमें बहुत सी बार जरुत पर दीक हम Android से iOS में data बेजें, iOS से Android में बेजें या फिर Windows में बेजें ये application बहुत जाधा useful है data transfer के लिए ये data transfer का सबसे easy application हो सकता है जो कि across the devices transfer करें Okay guys, so thank you for watching this video, I hope तुमको ये वीडियो पसंद आया हो अगर तुमें इसमें से कुछ भी useful लगाओ तो तुम इस वीडियो को like करो और नीचे जीडियो subscribe का लाल वटेन है न उसका color change कर दो यार झाल शॉबको ये जीडियो को ये जादे हो ये जादे है कर दो ये ले दो फूबसे लेजे चेना झाल शॉबसे टूबसे कर cin K